येज, गुद्पोर्णि इस्टुडइंट, स्टार्ट यॉर एक्प्टर बेड, ओके। हमारा सैकंड चप्टर स्टार्ट है, सैकंड चेप्टर का हमने पेज नूम्मर 18 तक अपना काम कंप्लीट कर लिया, ओके। पेज नूमर हमारा ये 18, 18 तक कंप्लीट हो चुका है, ओके let's go now page number 19 okay page number 19 पे है हमारी activity missing parts ठीक है ना name और date mention करो लो okay first number पे है find the missing parts of each of flowing computers and write its name in the space given below यह देखकर बच्चो यहां पे three computer दिये हो ठीक है इसमें यह बताया गया है इन तीनों computer में एक parts है इसका missing है तो आपको देखना है कौन सा parts missing है और कौन यहां पर उसका name लिखना है computer के कितने parts होते हैं four parts होते हैं कौन कौन से monitor keyboard CPU और mouse okay let's go now first picture first picture में यह क्या है यह CPU है ठीक है monitor mouse ठीक है missing क्या है यहां पर missing है keyboard okay हम नोट करेंगे यहां पर keyboard second में क्या है second में monitor है keyboard है mouse है what क्या नहीं है CPU नहीं है तो हम नोट करेंगे CPU okay third में क्या है third में यह को CPU भी है monitor भी है keyboard भी है वट क्या नहीं है mouse नहीं है तो हम क्या लिखेंगे mouse okay mouse right करेंगे यहां पर let's go now activity fun ठीक है यह भी मज़ेदार activity है on the way from the waterfall to the village यह गाउं के रास्ते में एक waterfall waterfall का मतला होता है जहरना ठीक है waterfall उता झिश्पोल धना इसमें घहरने में क्या होता है हमेशा पानी उपर से नीच गिर जब एक बार उपर से नीचे गिर गया तो ओँपर नहीं चाहित तो आशितना यह बॉत ऑने चाहित अर्ड पानिंग पार से निचे वो चुपे हुआ हैं एक पार ठीक है आपको क्या करना है find out and circle them also complete their name हमें उनको ढूंडना है find out मतलब उसको ढूंडना है उसके circle लगाना है फिर उनकी spelling हमें complete करनी है तो यह waterfall है यहां से start होते हैं उपर से start होते हैं ठीक है ना waterfall के पास क्या है यह क्या दिखाई दे रहा है what is this cpu हम cpu पर क्या करेंगी हम cpu पर circle कर देंगे तीक है यहां पर मोनिटर की spelling आप खुद करोगे किसी की help नहीं लेनी आपको chapter में से देखनी है learn करनी है फिर यहां लिखनी है माउस कीबोर्ड कीबोर्ड यह देखो कीबोर्ड ठीक है इसके बाद printer प्रिंटर के बाद speakers कितने स्पार्ट होगे computer के cpu मोनिटर माउस कीबोर्ड प्रिंटर और speakers ओके यह आप खुद करोगे बेटा काम ठीक है ना learn करके spellings और फुद नोट करोगे इसमें ओके थैंक यू वैव नाइस दे गोड ब्लेस्ट यू